Hello Friends, कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ कि सब ठीक होंगे। तो आज हम बहुत ही आसान तरीके से Maggie का स्प्रिंग रोल बनाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो खस्तेदार स्प्रिंग रोल बनाने के लिए मैं यहाँ पे एक कटोरी मैदा ली हूँ। आप चाहे तो आटा भी ले सकते हैं। और मैदा ऐड कर देने के बाद हम इसमें दो चम्मच घी ऐड कर देंगे। और घी ऐड कर देने के बाद हमें इसमें स्वाद अनुसार नमक ऐड करना है। नमक बिल्कुल थोड़ा सा ऐड करना है क्योंकि फिर हम फिलिंग में भी नमक ऐड करेंगे। और उसके बाद हम अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे और मोइन दे देंगे। हमें अच्छे तरीके से मोइन देना है तभी हमारा स्प्रिंग रोल बहुत खस्तेदार बनेगा। तो ये देखिए अच्छे तरीके से मोइन आ चुका है। तो अब हम थोड़ा-थोड़ा पानी ऐड करते हुए हमें इसका डो रेडी कर लेना है और इसका हमें सॉफ्ट डो रेडी कर लेना है। और डो रेडी हो जाने के बाद हमें रेस्ट करने के लिए रख देना है टोटल 10 मिनट के लिए। तो हमारा डो रेडी हो चुका है और इसे 10 मिनट के लिए रेस्ट करने के लिए रख देंगे। तो जब तक हमारा डो रेस्ट पे है तब तक हम फटाफट फिलिंग रेडी कर लेंगे। तो फिलिंग बनाने के लिए मैं यहाँ पे ऑयल ऐड कर रही हूँ एक चम्मच। और ऑयल ऐड कर देने के बाद हम इसमें प्याज ऐड कर देंगे चॉप्ड किया हुआ। और प्याज को थोड़ी देर भून लेने के बाद हम इसमें हरी मिर्च ऐड कर देंगे चॉप्ड किया हुआ। और अब हम इसमें नमक ऐड कर देंगे हाफ टी स्पून। आप अपने स्वाद अनुसार भी ऐड कर सकते हैं। और अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे और थोड़ी देर के लिए फ्राई कर लेंगे। गोल्डन हो जाने तक हमें फ्राई कर लेना है। तो ये देखिए गोल्डन हो चुका है। तो अब हम इसमें मसाला ऐड कर देंगे, लाल मिर्ची पाउडर स्वाद अनुसार, हल्दी पाउडर हाफ टी स्पून, धनिया पाउडर हाफ टी स्पून और अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे। और अब हम इसमें Maggie मसाला ऐड कर देंगे टू टीस्पून। और Maggie मसाला ऐड कर देने के बाद अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे। और अच्छे तरीके से मिक्स कर लेने के बाद हम इसमें उबला हुआ Maggie ऐड कर देंगे। और Maggie ऐड कर देने के बाद हमें अच्छे तरीके से मिक्स कर लेना है। और लास्ट में अब हम टमाटो केचप ऐड कर देंगे। और टमाटो केचप ऐड कर देने के बाद मिक्स करके फ्लेम को ऑफ कर देंगे। तो ये देखिए हमारा फिलिंग रेडी हो गया है और हमारा डो भी रेडी हो गया है। तो अब हम लोई रेडी कर लेंगे और एक लोई को लेके बेल लेंगे। तो ये देखिए हमें कुछ इस टाइप का बेल लेना है। और बेल लेने के बाद अब हम इसमें फिलिंग ऐड कर देंगे। तो आप अपने हिसाब से फिलिंग ऐड कर सकते हैं। मैं यहाँ पे दो चम्मच फिलिंग ऐड कर रही हूँ। और फिलिंग ऐड कर लेने के बाद हम इसका रोल रेडी कर लेंगे। तो रोल रेडी करने के लिए मैं यहाँ पे एक घोल रेडी की हूँ मैदा और पानी से, तो वो रेडी कर लेंगे। ये देखिए, और इसे हमें साइड साइड में लगा देना है। और इसके बाद हमें इस कुछ इस तरीके से बंद कर लेना है।
और इसके बाद लास्ट में भी हम थोड़ा सा लगा देंगे और उसके बाद फिर पूरे अच्छे तरीके से बंद कर देंगे। तो ये देखिए हमारा रोल रेडी हो गया और इसी प्रकार से हमने सारे रोल रेडी कर लिए। तो अब मैं यहाँ पे कढ़ाई चढ़ा दी और कढ़ाई में हम तेल ऐड कर दिए हैं फ्राई करने के लिए। और तेल गर्म हो जाने के बाद हम इसमें आ, एक से दो रोल ऐड कर देंगे और उलट पलट करते हुए मीडियम टू लो फ्लेम पे क्रंची होने तक अच्छे तरीके से गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लेना है। तो ये देखिए हमारे रोल फ्राई हो चुके हैं और इसी तरीके से हम सारे रोल फ्राई कर लेंगे। तो ये देखिए हमारे रोल रेडी हो चुके हैं और मैं आपको एक काट के दिखा देती हूँ कि ये कितना खस्तेदार बना है। तो ये देखिए खस्तेदार हमारे Maggie Spring Roll रेडी हो गया है। बहुत ही आसान तरीके से आज हमने बनाया है। तो अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी देन प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें, जिससे मेरी वीडियोस की नोटिफिकेशन मिले। लाइक करें, कमेंट करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और कमेंट में मुझे ये ज़रूर बताएँ कि आपको कैसा लगा। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में न्यू रेसिपी के साथ। तब तक के लिए bye bye, take care and thanks for watching.